हेलो स्टूडेंट्स, आज हम atomic structure lecture number ten discuss करने जा रहे हैं। आज हम कुछ क्वांटम नंबर पे एक तो न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद हम जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते वक्त जिन रूल का ध्यान रखा जाता है उनकी बात करेंगे और shape of orbitals के बारे में भी पढ़ेंगे। चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which of the following sets of quantum number is correct for an electron in four F orbital. Four F orbital के लिए कौन सा आपके सेट जो है वो आपका करेक्ट है? तो फोर एफ के अंदर आपको ध्यान रखना है बच्चों, जो एन की वैल्यू होती है जो इनके साथ लगी होती है वही होती है। इसका मतलब बी ऑप्शन तो नहीं हो सकता, बी तो पहले ही कट हो गया, ठीक है। उसके बाद आपको ने पढ़ा होगा क्वांटम नंबर के अंदर एस, पी, डी और एफ। एस की वैल्यू जीरो, पी की वैल्यू वन, डी की वैल्यू टू और एफ की वैल्यू थ्री। तो ये होती है एल की वैल्यू। ये किसकी होती है बच्चों? एल की value, azimuthal quantum number. N की वैल्यू फोर, एल की वैल्यू एफ के लिए होगी थ्री, तो आपका एल की वैल्यू फोर, ये ऑप्शन भी कट हो गया। इसके बाद जो एम की वैल्यू होती है वो होती है minus L two plus L. इसका मतलब इसकी जो वैल्यू है वो माइनस थ्री से प्लस थ्री के बीच तो हो सकती है, पर यहाँ ऊपर वाले ऑप्शन ए में प्लस फोर दे रखा है, प्लस फोर नहीं हो सकती, ये ऑप्शन भी कट हो गया। तो आपका सही आंसर कौन सा होगा बच्चों? सी। सही आंसर कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक है। Next, the quantum number plus half minus half for the electron spin represent. ये आपकी उस वीडियो में आपको मिला होगा आंसर जो मैंने एक्स्ट्रा वीडियो सेंड किया आपके पास। ये जो होते हैं वो आपके पास मैकेनिकल स्पिन स्टेट होते हैं जिनका कोई क्लासिकल एनालॉग नहीं होता। तो ये देख लेते हैं कहाँ पे स्टेटमेंट है। पहले में लिख रखा है rotation of electron in clockwise and anti clockwise direction only, नहीं। Rotation of the electron in anti clockwise and clockwise direction respectively, no. Magnetic moment of the electron pointing up and down respectively, magnetic moment को भी नहीं करता। Two quantum mechanical spin states which have no classical analogue, तो ये आपका आंसर सही होगा डी। नेक्स्ट अगर देखें थ्री पी ऑर्बिटल्स हैज कितने स्फेरिकल नोड्स होते हैं और कितने नॉन स्फेरिकल नोड्स होते हैं। जब आपको निकालना हो स्फेरिकल नोड्स, क्या निकालना हो बच्चों? स्फेरिकल नोड, तो उसका फॉर्मूला होता है N minus L minus one. अगर हम बात करें नॉन स्फेरिकल नोड्स की, किसकी बात करें बच्चों? नॉन स्फेरिकल नोड की, तो आपके पास होता है N minus one, sorry L minus one, ठीक है। तो यहाँ पे देखें थ्री पी के लिए, थ्री पी के लिए एन की वैल्यू कितनी होगी? थ्री होगी, और एल की वैल्यू कितनी होगी? अभी देखा ना एस पी जीरो और वन, तो आपका एल की वैल्यू होगी वन। तो क्या कर देंगे? Three minus one minus one, ठीक है। थ्री पी के लिए पूछा है, तो कितना हो जाएगा पास, वन हो जाएगा। कितना हो जाएगा पास, वन हो जाएगा, ठीक है। तो स्फेरिकल नोड्स वन होती है, ठीक है। तो spherical node two non spherical node गलत है, टू स्फेरिकल नोड्स वो गलत है, स्फेरिकल नोड कितनी होगी, वन होगी, वन स्फेरिकल नोड होगी और वन आपकी नॉन स्फेरिकल नोड होगी। नॉन स्फेरिकल नोड के लिए अगर आप रखोगे तो यहाँ पे जीरो आ रही है, वैसे थोड़ा सा हमने कहीं मिस्टेक की होगी, सॉरी, इसका ऑप्शन आपका डी होना चाहिए। इसका आंसर आएगा नॉन स्फेरिकल नोड में एन माइनस वन, ठीक है। तो इसको थोड़ा चेक कर लें, ठीक कर लें, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट अगर हम बात करें ऑर्बिटल्स, तो पहला ऑर्बिटल्स आता है आपका एस ऑर्बिटल। एस जो ऑर्बिटल होता है वो स्फेरिकल होता है, बिल्कुल ऐसे स्फीयर की फॉर्म में होता है। इसके लिए एल की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। एंगुलर नोड्स जो आप निकालते हो, जो यानी नॉन स्फेरिकल नोड्स हैं, वो भी आपके यहाँ पे जीरो, ठीक है। और ये जो आपका है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, तीनों में ही आपका इलेक्ट्रॉन मिल सकता है आपको। एक्स एक्सिस में मिल सकता है, वाई एक्सिस में मिल सकता है और जेड एक्सिस में भी आपको इलेक्ट्रॉन मिल सकता है। बिल्कुल स्फीयर की तरह आपको बनाना है। जबकि जो पी ऑर्बिटल्स की शेप होती है वो डम्बल शेप होती है। वो क्या होती है, डम्बल शेप होती है। थ्री डीजनरेट ऑर्बिटल होते हैं। डीजनरेट ऑर्बिटल्स का मतलब क्या होता है बच्चों, डीजनरेट ऑर्बिटल्स का मतलब होता है, बच्चों पीछे वाला क्वेश्चन पहले ठीक करिए। ये जो आपका थ्री पी ऑर्बिटल्स है, इस थ्री पी ऑर्बिटल्स के अंदर थ्री पी के अंदर एन की वैल्यू तो कितनी हो जाएगी थ्री और एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन। जो आपका स्फेरिकल नोड होता है, कौन से नोड की बात करूँ मैं, स्फेरिकल नोड की, तो उसका आपके पास होता है N minus L minus one, तो आपका आंसर हो जाएगा वन ही। और जो आपका नॉन स्फेरिकल नोड होता है, कौन सा बच्चों, नॉन स्फेरिकल नोड होता है, उसका फॉर्मूला होता है एल ही होता है, तो ये भी हो जाएगी वन। और टोटल नोड होता है ना, टोटल नोड्स का फॉर्मूला होता है एन माइनस वन, यानी थ्री माइनस वन, तो टोटल तो दो ही होगी, जिनमें से एक स्फेरिकल नोड होगी और एक नॉन स्फेरिकल नोड होगी, तो आपका आंसर सी होगा बच्चों। एक स्फेरिकल नोड होगी और एक है नॉन स्फेरिकल नोड होगी, ठीक है। कर लोगे इस तरह से। स्फेरिकल नोड का फॉर्मूला रहेगा N minus L minus one, non spherical node का फॉर्मूला रहेगा एल और टोटल नोड का फॉर्मूला रहेगा एन माइनस वन। तो एक बार चेक भी कर सकते हो टोटल नोड्स का फॉर्मूला अगर आपको पता है तो। पी ऑर्बिटल की डम्बल शेप होती है, डीजनरेट होता है, डीजनरेट का मतलब सभी ऑर्बिटल की एनर्जी इक्वल होती है। Electron density equally distributed in the two regions on opposite side of nucleus. जो आपका न्यूक्लियस होता है उसके दो अपोजिट साइड जो आपके रीजन्स होते हैं वहाँ पे इलेक्ट्रॉन इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। ऐसा नहीं कि एक तरफ कम होगा एक तरफ कम होगा। जैसे मान लीजिए ये मैंने आपका एक्स एक्सिस वाला यहाँ बना के दिखाता हूँ आपको, तो एक लोब्स यहाँ दिखा देंगे और एक यहाँ दिखा देंगे, डम्बल बना देंगे।
अब क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन मिलने की जो संभावना है ना, जितनी आपकी इस साइड वाली होगी ना एक्स एक्सिस की, उतनी यहाँ होगी, ठीक है, यानी अपोजिट होगी। और बीच में कहाँ पे होगा आपका न्यूक्लियस, ठीक है। तो न्यूक्लियस के दोनों साइड आपके पास इलेक्ट्रॉन जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे, ठीक है। डीजनरेट का मतलब जो तीन ऑर्बिटल होते हैं, कौन कौन से, पी एक्स होता है, पी वाई होता है और पी जेड होता है। उन तीनों की एनर्जी कैसी होती है, इक्वल होती है। पी वाई को बनाने कुछ नहीं करना आपको, यही दो लोब जो हैं अगर वो वाई एक्सिस पे बना देते हो तो वो क्या बन जाएगा आपका, पी वाई बन जाएगा। और अगर वही टू लोब्स आप जेड एक्सिस में बना देते हो तो वो आपका फॉर्मूला किसका बन जाएगा, या सॉरी शेप किसका बन जाएगा, पी जेड का बन जाएगा। किसका बन जाएगा, पी जेड का, ठीक है। तो पी एक्स, पी वाई और पी जेड तीन होते हैं। जबकि डी ऑर्बिटल्स की हम बात करें तो उसके अंदर फाइव डीजनरेट ऑर्बिटल होते हैं, टू डबल शेप होती है इसके अंदर। इसके अंदर एक होता है डी एक्स वाई, एक होता है डी वाई जेड, एक होता है डी जेड एक्स और एक होता है D X square minus Y square और एक होता है आपके पास डी जेड स्क्वायर। अब देखिए जो दो नाम आ रहे हैं X Y, Y Z, Z X, तो उनके तो बीच में लगा देना है। अगर आप एक्स और वाई के बीच में अगर फोर लोब्स दिखाते हो तो आपके पास वो डी एक्स वाई के शेप होगी। अगर वो आप डी एक्स जेड है का बनाना है तो आपको जो एक्स जेड एक्सिस के बीच में बनाओगे तो आपका डी एक्स जेड का बन जाएगा, डी वाई जेड वाई और जेड के बीच का बन जाएगा। जबकि एक्स एक्सिस के ऊपर और वाई एक्सिस के ऊपर दिखाओगे तो आपके पास किसका बन जाएगा, D X square minus Y square का बन जाएगा। और डी जेड स्क्वायर का मतलब क्या है, एक तो जेड पे होगा और कुछ जो प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन मिलने की जो संभावना है वो एक्स वाई प्लेन में भी होगी, तो इसलिए हम एक सर्कल दिखा देते हैं। क्या दिखा देते हैं बच्चों, सर्कल बना देते हैं, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना, आप जैसे मान लीजिए जेड एक्सिस है, आप एक लोब्स इसके ऊपर दिखाइए और एक आप इसका एक सर्कल बना दीजिए। ये शेप ही किसकी रहेगी आपकी, डी जेड स्क्वायर की रहेगी, ठीक है। तो ये आप इस तरह से कर सकते हो। अगर एनर्जी ऑफ द orbitals बोलें तो एनर्जी ऑफ द orbitals जो है वो सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए बात की जाए तो एनर्जी डिपेंड करेगी एन पे, जिसके एन की वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी एनर्जी भी ज़्यादा होगी। जैसे आपके पास सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम मतलब हाइड्रोजन के लिए हम बात करें, हीलियम पॉजिटिव के लिए हम बात करें, लिथियम टू पॉजिटिव के लिए, जिसके अंदर मतलब एक इलेक्ट्रॉन्स हो तो उनके एनर्जी लेवल की बात करें तो एनर्जी डिपेंड करेगा एन पे, जिसकी वैल्यू एन की ज़्यादा होगी एनर्जी उसी की क्या होगी, ज़्यादा होगी। इसका मतलब वन एस, वन एस से ज़्यादा एनर्जी किसकी होगी, टू एस, टू एस और टू पी के बराबर होगी, क्योंकि इनके लिए एन की वैल्यू सेम है। Three S, three P, three D इनके लिए भी एन की वैल्यू सेम है, तो इनकी भी एनर्जी क्या होगी, बराबर होगी। तो जो एनर्जी बराबर होती है ना उनको बोलते हैं डीजनरेट। तो आपके पास पी के अंदर कितने ऑर्बिटल हैं, तीन, और एस के अंदर कितने होते हैं, एक, तो फोर डीजनरेट ऑर्बिटल हैं। और डी के अंदर पाँच होते हैं, तो फोर के अंदर फाइव और ऐड हो गए, कितने हो गए, नाइन डीजनरेट ऑर्बिटल हो गए। फॉर मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम की बात करें तो आपके लिए एनर्जी डिपेंड करती है किस रूल पे बच्चों, एन प्लस एल पे। मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। अगर मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए बात की जाए तो आप पास डिपेंड करती है एन प्लस एल रूल पे। और ये एन प्लस एल रूल क्या कहता है, पहली बात तो जिसकी वैल्यू ज़्यादा होगी, Higher the higher the N plus L value higher the energy, उसकी एनर्जी भी ज़्यादा होगी। पहला रूल ये ध्यान रखें, जितनी एन प्लस एल की वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी एनर्जी भी ज़्यादा होगी। दूसरा, if if N plus L की, चलो पहले एक एक कंसेप्ट करता हूँ आपको, देखिए फिर दूसरे कंसेप्ट पे आते हैं तो आपको समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए मैंने ये निकाला वन एस टू एस, इनके एन प्लस एल की वैल्यू जोड़ते जाओ, वन एस टू एस, इनके लिए एन की वैल्यू जोड़ते जाओ, ठीक है। तो N plus L one S के लिए देखता हूँ मैं पहले, एन की वैल्यू वन, एल की वैल्यू जीरो, तो वन आएगा। टू एस के लिए निकालूँ तो एन की वैल्यू टू, एस के लिए एल की वैल्यू जीरो होती है, एस के लिए जीरो होती है एल की वैल्यू, पी के लिए वन होती है, डी के लिए टू होती है, एफ के लिए थ्री होती है, ठीक है। टू प्लस जीरो टू, ठीक है, इस तरह से कर लोगे। अब दूसरा रूल क्या है मैं यही आपको बताता हूँ। If N plus L value is same, अगर आपके पास एन प्लस एल की वैल्यू सेम हो, then higher the value of N, higher the value of N, higher the energy, higher the energy. जो जिसके एन की वैल्यू ज़्यादा होगी, एन प्लस एल की वैल्यू ज़्यादा होगी, उसकी एनर्जी ज़्यादा होगी, कोई दिक्कत नहीं। पर कई बार एन प्लस एल की वैल्यू सेम आ जाएगी, और अगर एन प्लस एल की वैल्यू सेम आ जाएगी ना, तो आपको एन की वैल्यू देखना है, जिसमें एन की वैल्यू सॉरी जिसमें एन की वैल्यू ज़्यादा होगी वो आपके पास एनर्जी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। जैसे देखिए थ्री डी और फोर पी, थ्री डी और फोर पी में बात करें तो डी की वैल्यू, डी के ऑर्बिटल के लिए एल की वैल्यू टू होती है, तो एन प्लस एल हो जाएगा फाइव, फोर पी के लिए भी कितना हो जाएगा फाइव। तो अब किसकी एनर्जी ज़्यादा माने, एन प्लस एल की वैल्यू सेम आ गई, तो आप क्या करोगे बच्चों, आप जिसकी एन की वैल्यू ज़्यादा है, और एन की वैल्यू ज़्यादा किसकी है, फोर पी में है, और फोर पी में अगर एन की वैल्यू ज़्यादा है तो इस ऑर्बिटल की एनर्जी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। जैसे आपसे पूछ ले कि फोर एस और थ्री डी में दिखाइए, तो फोर एस में एन प्लस एल की वैल्यू कितनी होती है, फोर प्लस जीरो फोर होती है। थ्री डी के अंदर एन की वैल्यू तो थ्री है और एल की वैल्यू टू है, तो एन फाइव हो जाएगा। इसीलिए आपके पास जिसकी वैल्यू ज़्यादा होगी एन प्लस एल की, एनर्जी उसी की ज़्यादा होगी। तो मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में ये रूल ध्यान रखना है बच्चों, दो आपको पॉइंट ध्यान रखने हैं। अगर एन प्लस एल की वैल्यू सेम है, अगर आपके पास है एन प्लस एल की वैल्यू सेम है, तो आपके पास जिसके एन की वैल्यू ज़्यादा होगी एनर्जी उसी की ज़्यादा होगी, और अगर एन प्लस एल की वैल्यू जिसकी ज़्यादा होगी एनर्जी उसकी ज़्यादा होनी ही है, ठीक है, कर लोगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, rules for filling of orbital in atom. Atom के अंदर जो ऑर्बिटल्स होते हैं उनके अंदर इलेक्ट्रॉन कैसे फिल करोगे, तो सबसे पहले आपका आता है Aufbau principle. ये कहता है कि in the ground state of the atom orbitals are filled in the order of their increasing energy. यानी आप जब इलेक्ट्रॉन फिल करोगे वो increasing order of their energy में ऑर्डर में ही फिलअप करना है। पहले उन ऑर्बिटल को फिल करोगे जिनकी एनर्जी कम है। अगर वो लो, जिनकी एनर्जी कम है यानी लोअर एनर्जी एटॉमिक ऑर्बिटल अगर आपका कंप्लीटली फिल्ड हो जाता है तभी हम आगे वाले एटॉमिक ऑर्बिटल के अंदर एंटर करेंगे। आपको ये कैसे याद रहेगा, अभी बताया था ना एनर्जी लेवल पर, वो थोड़ा मुश्किल है। आप ऐसे लिखिए लाइन वाइज, वन एस फिर टू एस टू पी फिर three S three P three D फिर आप four S four P four D four F five S five P five D five F, इस तरह से लिख लेंगे। फिर आप ऐसे डायगोनल बनाएंगे, क्या बनाएंगे बच्चों, ऐसे डायगोनल बनाओगे जैसे आपके इमेज में दिख रहे हैं, ठीक है ना, बुक में भी है आपके पास, ऐसे डायगोनल बनाओगे। अब घूमना स्टार्ट करो, वन एस फिर टू एस, टू एस के बाद two P three S, three S के बाद three P four S, three D four P five F, इस तरह से आप बना लोगे, बना लोगे ना, यानी यहाँ से यहाँ आना है, फिर यहाँ से यहाँ आना है, यानी वापस बैक जाके स्टार्ट हो जाना है, ठीक है, कर लोगे इस तरह से, तो आप इस तरह से यहाँ पे पहुँच सकते हो, ठीक है। तो ये आपका एनर्जी लेवल रहेगा। ये जो प्रिंसिपल है बस यही बात बोलता है कि पहले इलेक्ट्रॉन उस एटॉमिक ऑर्बिटल को हम अंदर एंटर करेंगे यानी फिलअप करेंगे जिसकी एनर्जी कम होगी। अगर वो कम्प्लीटली फिल्ड हो जाता है तभी हम उससे हायर वाले एटॉमिक ऑर्बिटल के, हायर एनर्जी वाले एटॉमिक ऑर्बिटल के अंदर हम इलेक्ट्रॉन को फिलअप करेंगे। नेक्स्ट है Pauli exclusion principle. ये प्रिंसिपल क्या कहता है बच्चों, ये प्रिंसिपल कहता है कि no two electrons in the same atom can have the same four quantum number. यानी आपके पास फोर क्वांटम नंबर है, कौन कौन से, principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number और स्पिन क्वांटम नंबर। इन चार क्वांटम नंबर की बात करें तो ये प्रिंसिपल ये कहता है कि सभी चारों वैल्यू सेम नहीं हो सकती, चाहे एन की वैल्यू डिफरेंट हो, चाहे एल की वैल्यू डिफरेंट हो, चाहे एम की वैल्यू डिफरेंट हो, चाहे आपके पास है एम एस यानी स्पिन मैग्नेटिक क्वांटम नंबर की वैल्यू डिफरेंट हो, आपके पास कोई ना कोई एक वैल्यू क्या मिलेगी, डिफरेंट मिलेगी। यानी एवरी इलेक्ट्रॉन एटम है जो यूनिक एड्रेस, उनका जो एड्रेस होता है वो क्या होता है, यूनिक होता है। जैसे एन एल एम, अगर आपके पास बात करें क्या क्या हो सकते हैं, तो देखिए थ्री के अंदर हम बात करें तो एन की वैल्यू अगर मैं थ्री मान के चलता हूँ, एल की वैल्यू वन हो सकती है, एम की वैल्यू जीरो हो सकती है, तो स्पिन प्लस हाफ माइनस हाफ हो सकती है। बट यहाँ पे प्लस हाफ लिख दिया, इसका मतलब ये पॉसिबल नहीं है, ये आपके पास क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगर तीन स्टेट बनती है ए बी सी, इसमें जैसे ए और बी दो ही बनी, तीन भी स्टेट बन सकती है। टू एस और टू पी की बात करें तो आपके पास थ्री और नाइन यानी ट्वेल्व electrons आपके पास आ सकते थे अगर थ्री स्टेट होती तो, पर ऐसा नहीं है। एस के अंदर केवल दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, पी के अंदर आपके पास मैक्सिमम छः इलेक्ट्रॉन आएंगे और बारह इलेक्ट्रॉन आपके पास नहीं होंगे, टोटल आपके पास आठ ही इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास Hund's rule of maximum multiplicity, ये क्या कहता है, pairing of electron in the orbitals belonging to the same subshell does not takes place until each orbital of that subshell has got one electron each with parallel spin. ये बात बोलता है कि जिनकी एनर्जी सेम है, मान लो इस तरह से ये आपके तीन ऑर्बिटल हैं और इनकी डीजनरेट है, तो आपको तीन इलेक्ट्रॉन फिलअप करना है। तो ये नहीं है कि आप पहले एक फिर दो, यहीं दो, यहाँ पेयरिंग नहीं करोगे। कब तक पेयरिंग नहीं करोगे? जब तक जिनकी एनर्जी सेम है उन सभी को एक एक इलेक्ट्रॉन नहीं मिल जाता। इसका मतलब पहले मैं इस तरह से दूंगा तो तीन है तो इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। हाँ चार होते फिर मैं यहाँ फिलअप करता, क्योंकि Aufbau principle ये कहता है कि जब तक आपके जो एटॉमिक ऑर्बिटल जिनकी एनर्जी लोअर है वो आपके पास फिलअप नहीं हो जाते तब तक हम नेक्स्ट के अंदर एंटर नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपका ये जो मेथड है वो गलत है। सेकंड मेथड आपका सही है और ये मेथड भी आपका सही है। ये मेथड गलत है क्योंकि पैरेलल स्पिन में नहीं है, जब तीन इलेक्ट्रॉन या तो तीन ऊपर होते हैं या तीन नीचे होते हैं। और ये भी आपका अपोजिट स्पिन में ठीक है, ठीक है। तो आपके पास पैरेलल स्पिन में होंगे और अगर ज़्यादा होंगे तो आपके पास क्या होंगे, अपोजिट स्पिन में होंगे। नेक्स्ट देखिए, ground state of electronic configuration of nitrogen atom कौन सी सही है। तो नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन एटॉमिक नंबर होता है सात। ग्राउंड स्टेट की बात कर रहे हैं, लास्ट इन्होंने दिखा रखी होगी, चलो चेक कर लेते हैं। पहले आएगा आपका वन एस, फिर आएगा टू एस और उसके बाद आएगा आपके पास two P, one S two S two P. तो आपको सात इलेक्ट्रॉन फिलअप करने, इनकी एनर्जी कम है तो आप Aufbau principle लगाएंगे कि सबका एनर्जी सॉरी सब तक वो फिल नहीं होता तब तक हम हायर एनर्जी में नहीं जाएंगे। दो लगा दिए, फिर आप दो यहाँ लगाएंगे, चार, अब लगाने कितने हैं तीन, तो पाँच छः और सात। स्पिन कैसी होनी चाहिए, एक ही डायरेक्शन के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा सही हो जाएगा बच्चों, मुझे तो पहला ही राइट लग रहा है। बाकी में क्या दिक्कत है, इसमें ये दिक्कत है, अपोजिट है, ठीक है। और इसमें क्या दिक्कत है, इसमें भी दो नीचे एक ऊपर है, ये भी गलत है। ये हो सकता था बट आप पहले अपर स्पिन ही दिखाओ, पहले कौन सी स्पिन दिखाओ, अपर स्पिन, ठीक है। तो आपका ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, पास है राइट हो जाएगा, ठीक है। The orbital diagram in which the Aufbau principle violated, किसमें Aufbau principle आपका वॉयलेट हुआ है। Aufbau principle क्या कहता है कि जब तक आपका lower energy atomic orbital fill नहीं हो जाता तब तक आप हायर में नहीं जा सकते। तो ये देखो इसमें एक इलेक्ट्रॉन है फिर भी हम हायर में चले गए, क्यों चले गए भाई, ये गलत है, यानी यही आंसर हमारा सही है, यानी ये Aufbau principle के हिसाब से गलत है, ठीक है। यहाँ पे आपको ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम निकालना हो तो फार्मूला रहेगा, ये तीन दो तीन फार्मूले आप नोट कर लें। मैग्नेटिक मोमेंट निकालना हो, स्पिन एंगुलर मोमेंटम निकालना हो, ठीक है। एस आपकी स्पिन रहेगी, एल आपका एजीमुथल क्वांटम रहेगा और एन जो है वो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेगा। ये तीन फॉर्मूले भी आप याद कर सकते हो, ये आपका होमवर्क रहेगा। क्लोरीन एटम के लिए करेक्ट सेट कौन सा है, यानी एन की वैल्यू, एल की वैल्यू, एम की वैल्यू क्या होगी क्लोरीन के लिए, ठीक है। क्लोरीन यानी सी एल, इसका एटॉमिक नंबर सत्रह। तो ये आपका होमवर्क रहेगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू बच्चों।